Good morning friends, my name is Pramod and you are watching Concept Classes. दोस्तों, वॉइस के मैंने दो वीडियो अपलोड कर दिए हैं। पहला जो वीडियो था, मैंने उसमें आपको स्कूल लेवल पर जो नॉर्मली नाइन्थ से लेकर टेंथ तक जो भी एक्चुअल में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस पर बेस मैंने ये कन्वर कन्वर्जन बताया था कि कैसे हम एक्टिव वॉइस को passive वॉइस में कन्वर्ट करते हैं। सेकेंड वीडियो मैंने बताया कि जो टेक्स्ट बुक में हमको passive वॉइस का जो ट्रांसफॉर्मेशन मिलता है, जो उसके एग्जाम्पल मिलते हैं, तो कैसे हम उसको पहचानेंगे कि वो एक्चुअल में passive वॉइस है या हम किसी बातों को passive वॉइस में कैसे कहते हैं। passive वॉइस का ये थर्ड वीडियो है। थर्ड वीडियो में हम वैरायटी ऑफ passive वॉइस, मतलब passive वॉइस के अलग अलग जो वैरायटी होते हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। आइए अब हम इसकी शुरुआत करते हैं। आइए modal verb के passive देखते हैं। सबसे पहले हम एक्टिव वॉइस को अगर देखते हैं या जो टेंस का जो सेंटेंस होगा वो कैसा होता है। सब्जेक्ट होता है और सब्जेक्ट के ठीक बाद हम मॉडल का यूज़ करते हैं और मॉडल के बाद हमेशा verb का फर्स्ट फॉर्म हम यूज़ करते हैं। जैसे can, could है, है या शुड है, तो इसके बाद हम हमेशा verb का फर्स्ट फॉर्म का हम यूज़ करेंगे और उसके पश्चात अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसको लगाएंगे। ऑब्जेक्ट है, ठीक है, सब्जेक्ट, modal verb, verb का फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट। passive जब बनाएंगे तो ये ऑब्जेक्ट जो है सब्जेक्ट बन जाता है। तो यहाँ सब्जेक्ट लिखा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि यही सब्जेक्ट है, बल्कि ये ऑब्जेक्ट जो है अब सब्जेक्टिव फॉर्म में वो passive वॉइस में सब्जेक्ट के रूप में यूज होता है। उसके ठीक बाद हम modal verb का यूज करेंगे और modal verb के ठीक बाद हम बी का प्रयोग करते हैं और बी के बाद verb का थर्ड फॉर्म, verb का थर्ड फॉर्म। यहाँ देखिए verb का फर्स्ट फॉर्म है, यहाँ हम क्या यूज करेंगे, verb का थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। फिर हम बाई का यूज करेंगे और उसके बाद जो सब्जेक्ट होता है उसको ऑब्जेक्ट की जगह में रख देंगे, तो उसके बाद ये हमारा स्ट्रक्चर कंप्लीट हो जाता है। आइए इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से और बेहतर तरीके से समझते हैं। जैसे अगर मैं लिखा हूँ <clears throat> लिखता हूँ he can do this work, वह यह वर्क कर सकता है, वह यह वर्क कर सकता है, he can do this work. अब यहाँ कैन के बदले मैं कुड कर दूंगा तो वह वह यह वर्क कर सकता था या कर सका, जो भी बोल सके, या he should do this work मतलब उसे वर्क करना चाहिए, शुड का मतलब चाहिए होता है और मे का मतलब संभावना, वह यह वर्क कर सकेगा, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं मॉडल्स के अंतर्गत है। मान लीजिए यहाँ can, could, should या मे है कि कोई सा भी यूज़ हो, तो जब हम इसका passive बनाएंगे तो क्या करेंगे, ये this work जो है सब्जेक्ट के रूप में काम कर रही है, यहाँ ऑब्जेक्ट था, ये ऑब्जेक्ट के रूप में था, तो ये this work जो ऑब्जेक्ट था हमारा वो क्या हो जाता है, अब सब्जेक्ट बन जाता है। तो ये this work हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट का रूप के जगह कार्य करने लगा। फिर उसके बाद हम modal verb का यूज़ करेंगे। तो modal verb हमने जो, जो भी हम यूज़ करते हैं वही modal verb को हमको एज इट इज़ रखना है, can, could, should या मे, तो उसमें हम कोई सा भी रख सकते हैं, चाहे this work can भी बोलूँ या this work could भी बोलूँ या this work should भी बोलूँ या this work मे भी बोलूँ, सारे सही हैं। उसके बाद ठीक modal verb के बाद मैंने बी का यूज़ किया है, कैन के बाद बी लगाना है या कुड भी लगाना है या फिर शुड भी लगाना है या फिर मे भी हो, हो गया। फिर उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म, यहाँ देखिए डू हमारा वर्ब था, अब यहाँ फर्स्ट फॉर्म था, तो ये डन हमारा क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म हो जाता है। तो ये डन हमारा वर्ब का थर्ड फॉर्म हो गया और उसके बाद हम बाई लगाते हैं और उसके बाद ये जो सब्जेक्ट था, ये जो सब्जेक्ट था, ये जो सब्जेक्ट था, ठीक, इसको हम ऑब्जेक्टिव केस में लिखते हैं तो ये ही का हिम हो जाता है, तो इसको हम लास्ट में लिख देते हैं। इस तरह से this work can be done by him, ये आपका passive में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये मॉडल के passive कैसा बनेगा, इसका स्ट्रक्चर है। I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा। आइए कुछ दबाव वाला सेंटेंस देखते हैं। जैसे एक दबाव है का सेंटेंस है, जब भी हम दबाव का यूज़ करते हैं प्रेजेंट टेंस में तो हम हैज़ टू या have to का यूज़ करते हैं। अगर आप हैज़ टू या have to का यूज़ नहीं जानते तो आप सिंपल सेंटेंस के वीडियो में इसको समझ सकते हैं। एक्टिव वॉइस जब भी होता है तो सब्जेक्ट होगा, फिर हैज़ have होगा, फिर उसके बाद टू का प्रयोग हुआ है। हैज़ या हैव के बाद अगर टू का प्रयोग होता है तो और टू के बाद हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है। तो समझ जाइए कि उस सेंटेंस पर किसी प्रकार का दबाव पड़ रहा है, वहाँ उसकी मजबूरी झलक रही है। जैसे अगर सेंटेंस है, समझिए, I have to go market, I have to, I मतलब मैं, है ना, मुझे जाना पड़ता है। कहाँ जाना पड़ता है? मार्केट जाना पड़ता है, मुझे मार्केट जाना पड़ता है। I have to go market. अब यहाँ जो मार्केट जाने का काम है वो दबाव पूर्वक है, तो इसको हम passive में कैसे कहेंगे? Market has to be gone by me. कुछ नहीं है, सब्जेक्ट हैज have के साथ टू लगा था, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा था और उसके बाद वर्ब ऑब्जेक्ट लगा था। passive बनाएंगे तो इस ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना लेते हैं, हैज have को रहने देते हैं, टू को रहने देते हैं, बस आगे में बी लग जाता है, बी लग गया और यह वर्ब का वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म हो गया और उसके बाद यहाँ बाई जुड़ जाएगा, यहाँ बाई जुड़ेगा और उसके बाद ये जो सब्जेक्ट होता है वो ऑब्जेक्ट की जगह में चला जाता है। देखिए example, I have to go market, तो मार्केट को मैंने यहाँ रख दिया। अब मार्केट के साथ हमेशा हैज़ का प्रयोग करते हैं, कोई भी सिंगल चीज़ थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होगी तो उसके साथ हैज़ का प्रयोग करेंगे। आई के साथ हैव का यूज़ होता है इसलिए यहाँ have use हुआ है, लेकिन market third person singular number है इसलिए इसके साथ हैज़ हो जाता है। तो मार्केट हैज़ टू, अब हैज़ टू लगने के पश्चात passive चूकी है तो हम क्या यूज कर देंगे, बी लगाएंगे, बी का प्रयोग करेंगे, फिर गो का वर्ब का थर्ड फॉर्म हो गया गॉन और बाई, और फिर ये सब्जेक्ट को हम ऑब्जेक्ट के जगह में रख देंगे तो उसका हो जाता है मी। तो इस तरह से market has to be gone by me, market जाया जाता है, मार्केट जाना पड़ता है मेरे द्वारा, ठीक। इसी प्रकार एक्टिव वॉइस थर्ड पर्सन में देखिए आई के बदले मैंने यहाँ सी लिखा है, तो यहाँ देखिए सी के साथ हैज का यूज करते हैं हम लोग। टेंस के सेंटेंस, टेंस के वीडियो में ये बात हम सीख चुके हैं। She has to, she has to, उसे जान, उसे करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? कुक फ़ूड, खाना बनाना पड़ता है, उसे खाना बनाने का काम करना पड़ता है, मजबूरी है वर्तमान समय की। तो फ़ूड को हम देखिए, यहाँ ऑब्जेक्ट है फ़ूड, तो ये ऑब्जेक्ट हो गया हमारा सब्जेक्ट, सब्जेक्ट बन गया। अब हैज फ़ूड के साथ तो सिंगल ही है, खाना जो है सिंगल है, तो हम क्या बोलेंगे, हैज का हैज टू, हैज के साथ हैज, फूड के साथ हैज ही रहने देंगे और हैज टू हैज टू ऐसा रहने आपस वहीं पर रहेगा। जैसे ही हैज टू का प्रयोग हुआ उसके बाद हम बी का प्रयोग करेंगे, हैज टू बी हो जाता है और वर्ब का थर्ड फॉर्म, कुक का वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या हो गया, कुक्ड हो गया। तो कुक का कुक्ड हुआ और उसके बाद बाई लगाएँगे और इससे जो सी था वो ऑब्जेक्ट की जगह में चला जाएगा तो वो हर हो जाता है। तो क्या बना, page food has to be cooked by her. Same sentence देखिए, पास्ट में जब मजबूरी होती है तब हम हैज या हैव के बदले हैड का यूज करते हैं। देखिए स्ट्रक्चर क्या होगा, सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट के बाद हैड होता है, फिर टू लगता है, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद हम ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं। ठीक, passive वॉइस बनाएँगे तो ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनेगा, हैड एज it is रहेगा, उसके साथ टू लगे ही, लगा ही रहेगा और उसके बाद हम हैड टू के बाद बी का यूज कर देते हैं। बी यूज हुआ, फिर उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म आ जाएगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म वर्ब का थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, बाई लगाएँगे और फिर जो सब्जेक्ट होगा उसको ऑब्जेक्ट के जगह में रख देते हैं। एग्जाम्पल देखिए, I had to go market, मुझे मार्केट जाना पड़ता था, पास्ट का सेंस है, I had to go to market, मुझे मार्केट जाना पड़ता था। अब इसी चीज को मैं passive में बोलूंगा तो क्या बोलूंगा, market had to, market had to be gone by me, market जाया जा, मार्केट जाना पड़ता था मेरे द्वारा। तो market had to be gone हो जाएगा। हैड टू के बाद क्या होगा, जब भी याद रखिए हैज टू have to होगा, उसके साथ बी हो जाता है passive के सेंस में, तो market had to be gone by me. इसी प्रकार she had to she had to cook food, उसे खाना बनाना पड़ता था, तो passive वॉइस जब चेंज करेंगे तो क्या होगा, food had to be, food had to be cooked by her. I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा। आइए इसी सेंटेंस को हम फ्यूचर के सेंस में देखते हैं कि जब फ्यूचर में किसी सेंटेंस पर दबाव पड़ता है तो उसका passive कैसे बनता है। एक्टिव वॉइस में जब हम बोलते हैं तो सब्जेक्ट के ठीक बाद हम will have का यूज़ करते हैं और उसके बाद टू का प्रयोग करते हैं। जैसे ही will have के बाद हम टू का यूज़ करते हैं, इसका मतलब ये है कि वो फ्यूचर में वहाँ सेंटेंस पर दबाव पड़ रहा है। टू के बाद हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे और उसके बाद ऑब्जेक्ट रखेंगे। जब इसका passive बनाएँगे तो ये ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बनेगा, will have to था वो will have to be हो जाएगा, will have to be हो जाएगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म वर्ब का थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर बाय लगाएँगे और फिर ये जो सब्जेक्ट था उसको ऑब्जेक्ट बना देंगे। एग्जाम्पल देखिए, I will have to go market, ठीक है, मुझे मार्केट जाना पड़ेगा, मुझे मार्केट जाना पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है, मजबूरी है, ठीक है, पड़ेगा ही, ठीक, तो उसका passive क्या बनेगा, market will have to be, market will have to be, go का वर्ब का थर्ड फॉर्म हो जाएगा गॉन बाय मी। इस तरह से फ्यूचर का जो भी compulsion होगा वो इसी फॉर्मेट में बनेगा। इसी प्रकार दूसरा सेंटेंस देखिए, she will have to cook, she will have to cook food, she will have to cook food. ठीक, तो इसका जब हम passive बनाएंगे तो क्या होगा, food will have to be cooked by her. अब कुछ लोगों को कंफ्यूजन क्या होता है, ये सी लगा है तो यहाँ will has होना चाहिए, तो will has नहीं होता, फ्यूचर में compulsion है तो उसके साथ will have का ही यूज करते हैं। ठीक, तो she will have to cook food अगर है उसको खाना बनाना पड़ेगा, पड़ेगा ही पड़ेगा, मजबूरी होगी फ्यूचर में, तो, तो उसका passive क्या बनेगा, food will have to be cooked by her. आइए अब हम कुछ एक ऐसे सेंटेंस या एक ऐसे, ऐसे स्ट्रक्चर को समझने का प्रयास करते हैं जिसका मतलब क्या होता है। जब भी सब्जेक्ट और उसके बाद is M R और उसके बाद टू का प्रयोग हो तो वो हमेशा, और उसके बाद verb का फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है, तो वो जो कार्य होता है वो सब्जेक्ट की इच्छा के अनुसार किया जाना है, ऐसा करके उसका मतलब निकलता है। ठीक है, जैसे subject is am are plus to plus verb का फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट है, तो उसका फिर passive हम कैसे बनाएंगे, तो ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना देंगे, फिर is M R को वैसी का वैसे ही रहने देंगे, टू जो भी है उसको भी एज it is रहने देंगे, लेकिन जब passive बनाते हैं तो टू के बाद बी का हम यूज करते हैं। फिर उसके बाद verb का फर्स्ट फॉर्म जो एक्टिव वॉइस में था वो क्या हो जाता है, verb का थर्ड फॉर्म में हो जाता है, और जो हमारा सब्जेक्ट था वो ऑब्जेक्ट की जगह में चला जाता है। आइए इसका मतलब समझते हैं। I am to go office, मुझे ऑफिस जाना है, कुछ काम करना है का जब सेंस आता है तब is M R के साथ टू का यूज करते हैं प्रेजेंट में। वैसे करना था का सेंस के, के लिए हम पास्ट में वाज या वर का प्रयोग करते हैं टू के साथ। तो चलिए पहले प्रेजेंट देखते हैं। कुछ काम को करना है, I am to go office, मुझे ऑफिस जाना है, तो मैं क्या बोलूंगा, I am to go office, कुछ काम को करना है, I am to go office, मुझे ऑफिस जाना है। तो तब हम इसका, अ, passive कैसे बनाएंगे, ऑफिस को सब्जेक्ट की जगह में रख देंगे, ऑफिस सब्जेक्ट की जगह में आ गया, फिर एम लगा था, अब ये देखिए ऑफिस के साथ एम का यूज नहीं होगा, एम का यूज केवल आई के साथ होता है। Office third person singular number है, उसके साथ हमेशा इज का प्रयोग होगा, तो ऑफिस is हो गया। अब टू एम टू लगा था तो वो is to में कन्वर्ट हो गया, और उसके बाद देखिए स्ट्रक्चर देखिए, is M R के साथ टू, और उसके बाद क्या लगा है, बी का फॉर्म यूज हुआ है, तो ऑफिस is to be, फिर verb का थर्ड फॉर्म क्या है, इसमें गो लगा था तो गॉन हो गया, verb का थर्ड फॉर्म गॉन, फिर बाई लगा है, और फिर ये जो सब्जेक्ट था वो ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो गया। तो हमारा कन्वर्जन कैसे हुआ, office is to be gone by me. इसी प्रकार सेकंड देखिए, you are to read newspaper, तुम न्यूज़पेपर पढ़ने वा-, तुम्हें न्यूज़पेपर पढ़ना है, तुम्हें न्यूज़पेपर पढ़ना है, तो उसका passive क्या बनेगा? Newspaper is to be read by you. कुछ नहीं है, न्यूज़पेपर को पहले लिख दिए, अब न्यूज़पेपर के साथ इज का प्रयोग करते हैं, आर का प्रयोग तो करते नहीं है। Newspaper is to be, are to था वो क्या हो गया? Is to, और उसके साथ हम क्या लगा दिए? बी। तो newspaper is to be read, read का थर्ड फॉर्म क्या होता है? रेड होता है, स्पेलिंग सेम होती है, तो is to be read by you, क्योंकि यू का ऑब्जेक्टिव फॉर्म you ही होता है। इसी प्रकार थर्ड एग्जाम्पल की अगर मैं बात करता हूं तो he is to be wash his car, ठीक है, उसे अपनी कार धोनी है, उसे अपनी कार धोनी है, ठीक। तो अब उसका passive बनाएंगे तो कैसा होगा? His car is to be washed, his car is to be washed by him, his car is to be washed by him, ठीक। तो ये हमारा passive होगा। अब कार देखिए थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, इसलिए इसके साथ भी इसका प्रयोग हुआ है, टू लगेगा फिर बी लग जाएगा। passive में टू के बाद हमेशा बी यूज करते हैं और बी के बाद हमेशा verb का थर्ड फॉर्म का हम यूज करते हैं। तो कोई भी सेंटेंस जब सब्जेक्ट की इच्छा पर डिपेंड करता है, कोई किसी कार्य को करना है का सेंस आता है, तो एक्टिव वॉइस में is M R के साथ टू यूज करते हैं, उसके बाद verb का फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। वहीं passive वॉइस में is M R के साथ बी लगा देते हैं, फिर verb का थर्ड फॉर्म हम यूज करते हैं। I hope इतना आपको समझ में आया होगा। आइए, कोई भी कार्य जब पास्ट के सेंस में बोला जाए कि पास्ट में से करना था, उसके सेंस में अगर बोला जाए सब्जेक्ट फिर वाज या वर और उसके बाद हम टू का यूज करते हैं, फिर verb का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। passive वॉइस हमारा सिंपल बनेगा, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर was were as it is रहेगा, फिर टू के साथ हम बी का यूज कर देते हैं पास्ट के सेंस में passive बनाने के लिए, फिर verb का थर्ड फॉर्म और जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट बनता है। एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे सेम एग्जाम्पल है, उसमें मैंने is M R के बदले वाज या वर को यूज किया है। तो I was to go office, मुझे ऑफिस जाना था, मुझे ऑफिस जाना था। तो मैं कैसे बोलूंगा इसको passive में? Office was to be gone by me, office was to be gone by me. इसी प्रकार एक्टिव वॉइस में you were to read newspaper, तुम्हें न्यूज़पेपर पढ़ना था, तुम्हें न्यूज़पेपर पढ़ना था। तो passive वॉइस क्या हो जाएगा? न्यूज़पेपर वाज टू बी। अब ये देखिए न्यूज़पेपर सिंगल है तो ये इसके साथ यहाँ हमें वर का यूज़ किए थे, लेकिन न्यूज़पेपर के साथ हम वाज का यूज़ करते करेंगे, ठीक, क्योंकि न्यूज़पेपर क्या है, अपने आप में एक सिंगल यूनिट है। तो newspaper was to be read by you. Third example देखिए, he was to wash his car, उसे अपनी कार धोनी थी, उसे अपनी कार धोनी थी। तो his car was to be, his car was to be washed by him, his car was to be washed by him. ये हमारा passive का स्ट्रक्चर होगा।